हेलो दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं जो आपके मुंह के सामने वाली दीवार है, सामने वाली वॉल है, वहाँ पर छोटे-छोटे दाने आपको देखने को मिल जाते हैं। कई ऐसे मरीज़ हैं जिनको कोई भी समस्या नहीं है, कई ऐसे मरीज़ हैं जिनको गले में दर्द है, कई ऐसे मरीज़ हैं जिनको गले में कुछ अटका सा हुआ महसूस हो रहा है। लेकिन आज हम समझने वाले हैं छोटे-छोटे दानों के बारे में जो आपके मुंह के सामने वाले वॉल पर होता है, जिसे हम फेरिंग्स कहते हैं। होता क्या है, जब भी हमारे मुंह की वॉल उसमें सूजन आती है या फिर कोई इन्फेक्शन होता है, तो ऐसी कंडीशन में वहाँ पर जो वॉल है उस पर छोटे-छोटे फॉलिकल्स होते हैं, लिम्फॉइड फॉलिकल्स होते हैं और म्यूकस मेम्ब्रेन होती है जो कि फेरेंजियल म्यूकोसा जैसे हम कहते हैं। यहाँ पर म्यूकस ग्लैंड्स भी होती हैं। तो इनमें क्या होता है, किसी इन्फेक्शन की वजह से या फिर अननोन रीजन की वजह से भी, अननोन यानी कि कोई कारण हमें नहीं पता, उसकी वजह से सूजन आने लगती है, इन्फ्लेमेशन होने लगता है। इसके साथ में जो फेरेंजियल म्यूकोसा है उसमें भी सूजन आने लगती है। ऐसी कंडीशन में जब भी मरीज कुछ खाएगा या फिर उसको थोड़ा बहुत दर्द हो सकता है, ये दर्द कभी-कभार कानों तक भी आ सकता है। इसके अलावा कई मरीजों को होता है पीएनएस, पैरानेजल साइनस। इसमें क्या होता है कि पेशेंट्स को केवल तीन चार सिम्टम्स देखने को मिलती हैं, जैसे सिर में दर्द है, फेशियल पेन है यानी कि उसके चेहरे में थोड़ा बहुत दर्द होगा, निगलते समय उसको कुछ दर्द होगा, या फिर नेजल पीछे का जो डिस्चार्ज है, नाक से पीछे की तरफ डिस्चार्ज आएगा। ऐसी कंडीशन में भी पेशेंट को ये दिक्कत हो सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि इसके लक्षण क्या है, तो पेशेंट को दर्द हो सकता है। दर्द कैसे कि जैसे कुछ खा रहा है पेशेंट, ऐसी कंडीशन में उस मरीज़ को दर्द हो सकता है। इसके अलावा कई मरीज़ ऐसे होते हैं जिनको दर्द बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन छोटे-छोटे दाने उनको देखने को मिलते हैं। वो दाने लाल हो सकते हैं, रेडनेस वहाँ पर आ सकती है। और कई ऐसे मरीज़ होते हैं जिनको उन दानों में हल्का-फुल्का पस फॉर्म होने लगता है, छोटे-छोटे वाइट कलर के दाने भी उसमें पड़ जाते हैं। ये होता है क्रॉनिक। जब भी कई मरीज़ होते हैं कि उनको लंबे समय से जब ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं, उनको तीन चार महीने हो गए, पाँच छः महीने हो गए और लगातार उनको ऐसी सिचुएशन आ रही है, ऐसी कंडीशन में क्या है, पेशेंट ट्रीटमेंट नहीं ले पाते। जब ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं तो ऐसी कंडीशन में उसको बोलते हैं हम क्रॉनिक Pharyngitis. अब देखिए, क्रॉनिक Pharyngitis की वजह से ग्रेन्यूल्स हो रहे हैं, इसे हम नॉर्मली बोलते हैं Granular Pharyngitis. देखिए, क्रॉनिक यानी कि लंबे समय से, फेरिंग्स यानी फेरिंग्स के अंदर, Pharyngitis यानी वहाँ पर सूजन यानी फेरिंग्स की सूजन होना। इसके अलावा ग्रेनुलर यानी कि छोटे-छोटे दाने होना। ठीक है, सारे वर्ड्स क्लियर हो गए। अब इसके लक्षण हमने समझे, दर्द हो सकता है गले में, इसके अलावा पेशेंट को खाते समय दर्द हो सकता है, नॉर्मल उसको जो छोटे-छोटे दाने हैं वो लाल हो सकते हैं, वो दाने छोटे-छोटे बड़े भी हो सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि मरीज को कोई दर्द नहीं होता, ये दर्द कानों तक आ सकता है, इसकी वजह से टॉन्सिलाइटिस यानी टॉन्सिल्स में सूजन भी हो सकती है। इसके अलावा अगर हम जानें कि इसके कारण क्या है, तो सबसे पहला जो कारण होता है वो होता है एसिड रिफ्लक्स। एसिड रिफ्लक्स यानी कि कई पेशेंट्स का डाइजेशन सही नहीं होता, उनका पेट सही से साफ़ नहीं हो पाता, कॉन्स्टिपेशन होता है, या फिर हमारे जो फूड पाइप होता है, जो इसोफेगस होता है, यहाँ पर एक इंस्पेक्टर लगा होता है, ये क्या है प्रॉपर तरीके से बंद नहीं हो पाता। जब ये बंद नहीं हो पाता तो ऐसी कंडीशन में हमारा खाना क्या होता है, बाहर आ, ऊपर की तरफ आता है, गले में आ जाता है, जिसकी वजह से खट्टी डकार आना, ऐसी कंडीशन में हम इसे बोलते हैं एसिड रिफ्लक्स। ठीक है, एसिड भी कभी कभार गले में आ जाता है। और अगर मान लीजिए ये नहीं है कई मरीज को, तो हो सकता है उसको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो। बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी हो जाता है। अगर किसी मरीज को बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से है तो उस मरीज को थोड़ा लंबे समय तक ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा और प्रॉपर ट्रीटमेंट उसे लेना पड़ेगा, तब ये ठीक होगा। अगर किसी मरीज को वायरल इन्फेक्शन की वजह से है तो उन मरीजों को ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर सीवियरिटी ज़्यादा है, ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है उनको, तो ट्रीटमेंट लेना ज़रूरी है। लेकिन ज़्यादा उनको कोई दिक्कत नहीं है, जैसे गले में दर्द नहीं है, निकलते समय दर्द नहीं है, छोटे-छोटे थोड़े बहुत दाने हैं, तो ऐसे मरीजों को ट्रीटमेंट की आवश्यकता नहीं होती। वो सात दिन में, आठ दिन में नॉर्मली अपने आप ठीक हो जाते हैं, अपने आप ही वो चले जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें रिस्क क्या होता है, Throat Infection में क्या होता है, कई मरीजों को कैंसर का रिस्क होता है। तो कैंसर इतनी आसानी से नहीं होता, लंबे समय से अगर कोई परेशानी आपको चली आ रही है, निगलने में दर्द हो रहा है, कुछ खाना खा रहे हैं आप, ऐसी कंडीशन में जब आप निगलेंगे तब दर्द होगा, या फिर आपका जो लैरिंग्स होता है, लैरिंग्स में कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, जिसे हम वॉइस बॉक्स भी कहते हैं, जिससे हम बोलते हैं, आवाज़ निकलती है। ऐसी कंडीशन में वहाँ पर कैंसर हो सकता है, लेकिन चांसेस बहुत कम हैं, हर किसी को नहीं होता है। बहुत ज़्यादा कई मरीज़ होते हैं जिनको चार-चार साल, दस-दस साल से उनको परेशानी है, ऐसे मरीज़ों को रेगुलर चेकअप कराना चाहिए। खाने पीने की बात करें, कई ऐसे मरीज़ होते हैं जो ठंडा खाना बंद नहीं करते या फिर बाहर की चीज़ें खाना बंद नहीं करते, स्पाइसी खाना बंद नहीं करते, तो उनको ये समस्या लंबे समय तक बनी रह सकती है और कंटिन्यूसली अगर ये खाते रहेंगे तो उनकी समस्या ठीक नहीं होगी। ठीक कैसे होगी? अगर बैक्टीरियल है तो एंटीबायोटिक्स मेडिसिन या अदर मेडिसिन से लेना है, वायरल है तो कोई मेडिसिन लेने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर नेचुरल आपको ठीक करना है तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा, ठंडी चीज़ें बंद करनी होंगी, स्पाइसी बंद करना होगा और कोल्ड ड्रिंक्स बंद करनी होगी। इसके साथ में थोड़ा गुनगुना पानी से गार्गल्स कीजिए नमक डाल के, और इसके साथ में आप गरम-गरम हल्की गुनगुनी चाय पी सकते हैं, हल्का गुनगुना दूध पी सकते हैं, हल्दी डाल के दूध पी सकते हैं। इससे नॉर्मली पाँच छः दिन में ये ठीक हो जाएगा। आशा करता हूँ वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, आपके बहुत ही फ़ायदेमंद होगा, आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी है, सारी वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, सारी वीडियोस आपको काफ़ी हेल्पफुल वीडियोस आपको वहाँ पर लिंक मिल जाएंगे। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।